तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल XM CrackPoiNT में। तो दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे कि KIOCL LTD का तरफ से दोस्तों वैकेंसी आया है। एडवर्टाइजमेंट नंबर आप यहाँ पे देख सकते हो, राइट साइड में क्लियर करके लिखा गया है। और दोस्तों ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंटरप्राइज है। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और KIOCL LTD का जो भी वैकेंसी आया है, वैकेंसी के बारे में बात करते हैं, सारा चीज़ क्लियर करते हैं। तो देखिए दोस्तों, KIOCL LTD एक मिनी रत्न कंपनी है, हंड्रेड परसेंट ई ओ यू है। तो मैं KIOCL का तरफ से कोई भी वीडियो पहले नहीं बनाया था, ये फर्स्ट टाइम वीडियो है, इसलिए मैं आपको थोड़ा बताना चाहता हूँ कि ये प्रॉफिट मेकिंग सी पी एस सी है। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कि पैलेटाइजेशन कम्प्लेक्स है एंड ब्लास्ट फर्नेस यूनिट है, कहाँ है, मंगलुरु, एंड कॉरपोरेट ऑफिस है बेंगलोर में। और भी बहुत सारा चीज़ आप ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं आप गूगल में सर्च करके। तो दोस्तों देखिए, ये वैकेंसी जो है, मैं शुरू में ही एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ, आपका टाइम मैं बर्बाद करना नहीं चाहता हूँ। ये Graduate Engineer ट्रेनिंग के लिए यानी जी ई डीज़ के लिए वैकेंसी आया है और इसमें एक वैलिड, वैलिड GATE स्कोर चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ मैं वीडियो चालू करने से पहले आपको कंफर्म कर देता हूँ कि आपका सिलेक्शन जो है GATE स्कोर का थ्रू ही होने वाला है। जैसे वैसे वीडियो आगे बढ़ूंगा मैं सारा चीज़ क्लियर करूँगा, लेकिन जो लोग GATE नहीं दिए हैं या तो फिर आप अगर GATE के लिए तैयारी नहीं कर रहे हैं, आपका GATE स्कोर अगर नहीं है, तो आप ये वीडियो स्किप कर सकते हो। ये वीडियो देखने का आप स्किप कर सकते हो। वैसे आप चेक, वीडियो तो देख सकते हो, लेकिन ये GATE वालों के लिए ही है, आपका टाइम मैं बर्बाद करना नहीं चाहता हूँ। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो आ, पे स्केल जो है, स्केल ऑफ पे बहुत ही अच्छा यहाँ पे पे स्केल रहता है। चालीस हज़ार से लेकर के एक लाख चालीस हज़ार रहेगा ई ओ ई जीरो में, ठीक है। मतलब आपका ट्रेनिंग पीरियड में स्टाइपेंड रहेगा, after successful of training period ये आपका बढ़ जाएगा लगभग लगभग पचास हज़ार से लेके लगभग लगभग एक लाख पचास साठ हज़ार तक हो जाएगा। आगे बात करूंगा दोस्तों, आप देख सकते हो कि यहाँ पे क्वालिफिकेशन क्लियर करके लिखा गया है ऊपर में ही एकदम कि इंजीनियरिंग डिग्री चाहिए आपको, ठीक है। इंजीनियरिंग डिग्री, डिग्री चाहिए, किस में चाहिए, mechanical, metallurgy, electronics, electrical instrumentation and control, electronics, सारा चीज़ यहाँ पे क्लियर करके दिया गया है। तो आपको जो है इंजीनियरिंग डिग्री मस्ट है फ्रॉम रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी या तो फिर इंस्टीट्यूट, ठीक है। और पास आउट होना चाहिए दो हज़ार सत्रह से लेकर के दो हज़ार इक्कीस तक। दो हज़ार सत्रह से पहले वाला, दो हज़ार इक्कीस के बाद वाला चलेगा नहीं, बाद वाला तो अभी तक आया नहीं है, लेकिन दो हज़ार सत्रह से पहले वाला नहीं चलेगा। और इसमें आप देख सकते हो कि आपका जो है GATE स्कोर twenty one twenty two, दो हज़ार इक्कीस बाईस में GATE स्कोर अगर है तो आप अप्लाई कर सकते हो, वैलिड GATE स्कोर होना चाहिए। और उसके बाद आप देख सकते हो कि minimum seventy five percent for general candidate E W S and sixty five percent जो है S C S T and O B C candidate के लिए ऑल सेमेस्टर का जो एग्रीगेट होता है, एवरेज होता है, वो रखा गया है, ठीक है। या तो फिर अगर आपका जो है सी जी पी ए में दिया गया है तो सी जी पी ए के लिए भी यहाँ पे आप देख सकते हो कि C G P A seven point seven to nine for general candidate के लिए और ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के लिए and six point eight for S C S T candidate के लिए। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखना, ठीक है। डिसिप्लिन आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों कि मैकेनिकल नंबर ऑफ पोस्ट जो है मैकेनिकल में सबसे ज़्यादा है, ग्यारह पोस्ट है, मेटलर्जी में तीन है, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स में आप देख सकते हो ग्यारह पोस्ट है, instrumentation and control electronics and communication में चार पोस्ट है, सिविल के लिए दो पोस्ट है, माइनिंग के लिए दो पोस्ट है, कंप्यूटर साइंस सी एस के लिए भी दो पोस्ट है। कुल मिला के थर्टी फाइव जी टीज़ का वैकेंसी है। आपका जो है एज सत्ताईस साल से कम होना चाहिए, यहाँ पे क्लियर कर दिया गया है। इकतीस सात दो हज़ार बाईस, इकतीस तारीख सात दो हज़ार बाईस तक आपका एज जो है सत्ताईस साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। Below seven twenty seven years यहाँ पे क्लियर कर दिया गया है। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि आ, यहाँ पे क्लियर कर दिया गया है कि candidate meeting above requirement and appear for GATE examination during the year twenty one twenty two shall submit their application online. मतलब इक्कीस बाईस में अगर आप GATE जो है अपीयर किए थे तो आप अप्लाई कर सकते हो। आपका जो है GATE स्कोर यहाँ पे चाहिए। देख सकते हो दोस्तों एज एज क्राइटेरिया आपको ऑलरेडी पता है, एस सी एस टी के लिए पाँच साल, ओ बी सी के लिए तीन साल और ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के लिए अलग रहता है, पी डब्ल्यू बी डी के लिए दस साल का छूट रहता है। तो ये सारा गवर्नमेंट का गाइडलाइंस है, ये सब चीज़ आप लोग जानते हो। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो है नंबर ऑफ पोस्ट देखिए मैकेनिकल, मेटलर्जी सबके लिए अलग अलग है और उसमें पोस्ट का जो डिवीज़न है यहाँ पे क्लियर कर दिया गया है कि अनरिजर्व कैटेगरी के लिए एस सी एस टी के लिए क्या क्या है नहीं है। कुल मिला के थर्टी सेवन पोस्ट है दोस्तों। तो ये एक बहुत अच्छा वैकेंसी है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो वैकेंसी है ये ओनली GATE Through GATE ही आपका जो है यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है। यहाँ पे देखिए मैं जैसे आपको बताया कि आपका स्टाइपेंड शुरू में रहेगा ई जीरो कैटेगरी में चालीस हज़ार से लेकर के एक लाख चालीस हज़ार, ठीक है। उसके बाद बारह महीने के लिए रहेगा। फिर आफ्टर सक्सेसफुल ट्रेनिंग आपका जो है ई वन सक्सेसफुल ट्रेनिंग बारह बारह महीने हो जाने के बाद फिर बारह महीने आपका जो है प्रोहिबिशन पीरियड रहेगा। प्रोहिबिशन पीरियड में भी आपका सेम रहेगा सैलरी, यानी चालीस हज़ार से लेकर के वही वाला रहेगा। और फिर प्रोहिबिशन सक्सेसफुल कंप्लीट करने के बाद आपका जो है यानी from the date of joining अगर आप पकड़ोगे तो दो साल मान सकते हो आप। दो साल बाद आपका जो है सैलरी जो है हाइक होगा, पचास हज़ार से लेकर के एक लाख साठ हज़ार होगा, आपका ग्रेड होगा ई वन। तो यह चीज़ ध्यान में रखना, ठीक है।
तो अभी आप देख सकते हो ये जो पचास हज़ार और एक लाख साठ हज़ार मैं बोला, ये आपका जो है इसका साथ और भी बहुत सारा चीज़ ऐड हो जाएगा। बेसिक पे जो है डियरनेस अलाउंसेस ऐड हो जाएगा, एच आर ए ऐड हो जाएगा, बहुत सारा पर्क्स ऐड हो ऐड हो जाएगा, बेनिफिट्स हो जाएगा like profit and fund, gratuity, ये सब सारा चीज़ रहता है, group insurance, accidental benefit scheme, सारा चीज़ रहता है। तो ये गवर्नमेंट, ये आपका लगभग लगभग सारा कंपनी में रहता है, ये सारा चीज़ आपका अप्लाई हो जाएगा। कैसे अप्लाई करोगे, यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप प्रोसीड्योर दिया गया है, आप ज़रूर एक बार पढ़ लीजिएगा, बढ़िया से पढ़ के आपको अप्लाई करना है। दोस्तों इसका ऑफिशियल वेबसाइट में ऑलरेडी अवेलेबल है, ये जो आपका नोटिफिकेशन है, ये वैकेंसी ऑलरेडी अवेलेबल है ऑफिशियल वेबसाइट में, आप जा करके ज़रूर चेकआउट करिएगा एक बार। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कि मोड ऑफ सिलेक्शन जो है आपका कोई भी रिटन एग्जामिनेशन नहीं होगा, यहाँ पे क्लियर कर दिया गया है कि मोड ऑफ सिलेक्शन जो है Through GATE स्कोर होगा और उसके बाद जो है पीआई होगा, यानी पर्सनल इंटरव्यू होगा। दोनों में आपको बढ़िया वो करना पड़ेगा। और आपका जो है कॉल फॉर इंटरव्यू होगा one is to six, one is to six मतलब एक पोस्ट के लिए छः आदमी को बुलाया जाएगा और उसका हिसाब से फिर आपका सिलेक्शन होगा। मतलब आपका कंपटीशन जो है काफ़ी टफ होने वाला है, क्योंकि आपको ऑलरेडी पता है ये एक मिनी रत्ना कंपनी है, प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है, बहुत ही अच्छा इसका सैलरी है और अभी का डेट में जो है अनएम्प्लॉयमेंट भी बहुत बढ़ गया है। तो आप उम्मीद कर सकते हो कि कोई भी एग्ज़ाम देने के लिए आप जाओगे उसमें कंपटीशन तो काफ़ी ज़्यादा रहेगा ही। तो डॉक्यूमेंट्स तो आप देख सकते हो कि एप्लीकेशन फॉर्म के साथ क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, ऑनलाइन का क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ वगैरह सारा चीज़ यहाँ पे क्लियर करके दिया गया है। दोस्तों अभी आप देख सकते हो कि इंपॉर्टेंस डेट के बारे में अगर हम लोग बात करेंगे तो यहाँ पे क्लियर कर दिया गया है कि इंपॉर्टेंट डेट जो है ये सत्रह नंबर पॉइंट में आप देख सकते हो कि ऑनलाइन सबमिशन एप्लीकेशन फॉर्म आप देख सकते हो कि करियर सेक्शन में ये के वाई के आई ओ सी एल का वेबसाइट में दो नौ दो सितंबर से चालू हो गया है ऑलरेडी। और उसके बाद देख सकते हो कि लास्ट डेट जो है चौबीस तारीख को दिया गया है, यानी तेईस दिन आपका लगभग लगभग आपका हाथ में टाइम रहेगा। Last date for received hard copy application of application along with documents तीस तारीख रहेगा, मतलब तीस तारीख के अंदर आप भेज सकते हो documents along with hard copy. Interview date आप देख सकते हो कि आपको बताया जाएगा थ्रू मेल या तो फिर मैसेज या तो फिर ऑफिशियल वेबसाइट में भी आपको दिया जा सकता है। तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। तो दोस्तों अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप ज़रूर अप्लाई कर सकते हो, बहुत ही अच्छा एक अपॉर्चुनिटी है। तो फिलहाल वीडियो इतना तक ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। होप आपको वीडियो अच्छा लगा है। Thank you, thanks for watching the video. जय हिंद, वंदे मातरम।